हेलो बच्चों, welcome in my youtube channel. आज के वीडियो में हम देखेंगे भारतीय राष्ट्रीय ध्वज के बारे में बातें सीखेंगे और ध्वज के बारे में जानेंगे। तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को पूरा देखें और यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें व बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। तो करते हैं प्रारंभ। जो हमारा भारतीय राष्ट्रीय ध्वज है उसके बारे में कौन-कौन सी बातें हमें याद रखनी चाहिए हमेशा और उनको जानने की कोशिश करनी चाहिए। तो सर्वप्रथम पहला क्वेश्चन हम देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय ध्वज को क्या कहते हैं? तो इसका तो आंसर हो जाएगा तिरंगा। जो हमारा राष्ट्रीय ध्वज है हम उसे तिरंगा नाम से जानते हैं क्योंकि ये तीन रंगों से मिलकर बना है। अब रंग कौन कौन से हैं वो देख लेते हैं। तीन रंग की क्षैतिज पट्टियों के बीच, ठीक है, तीन रंग की जो पट्टियां हैं, केसरिया, सफेद और हरी। इसमें क्या है कि बीच में ये आपका ये दिखाई पड़ रहा है आपके लिए, ये है नीले रंग के एक चक्कर द्वारा सुशोभित है। ऐसा हमारा ये राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा है। अब इसके बारे में और बातें जानते हैं, देख लेते हैं। जिनमें सबसे ऊपर केसरिया रंग की पट्टी, ठीक है, ये आपकी जो ऊपर की पट्टी दिखाई पड़ रही है ये केसरी रंग की है। तो इसका क्या संकेत है? जो देश की ताकत और साहस को दर्शाती है। बीच में श्वेत पट्टी है, आपकी ये श्वेत पट्टी है, ये क्या है? धर्म चक्र के साथ शांति और सत्य का संकेत देती है। और नीचे जो गहरे रंग की, हरे रंग की पट्टी है, ये देश के शुभ विकास और उर्वरता को दर्शाती है। तो ये था पट्टियों के बारे में। अब देखते हैं नेक्स्ट हम चक्र के बारे में पढ़ेंगे। जो आप चक्र देख रहे हैं ये, इसमें क्या है, सफेद पट्टी के मध्य में गहरे नीले रंग का एक चक्र है जिसमें 24 तीलियां या आरे बने हुए हैं, या 24 तीलियां इसमें लगी हुई हैं। ये इस बात का प्रतीक है कि भारत निरंतर प्रगतिशील है। और एक संकेत दूसरा भी है इसका कि 24 तीलियां हैं तो हमें जो हमारा समय दिया है 24 घंटे हमें हमेशा अपने कार्य के प्रति गतिमान रहना चाहिए, ये भी इसका संकेत माना जाता है। अब देखते हैं इससे नेक्स्ट के बारे में क्या समझेंगे। इसका रूप सारनाथ में स्थित अशोक स्तंभ के शेर के शीर्ष फलक के चक्कर में दिखने वाली की तरह होता है। ठीक है, इसका जो आप देख रहे हैं ये जो गोला है, एक गोला आपको यहाँ अशोक स्तंभ भी आपको दिखाई पड़ रहा है चित्र में, ये वाला। तो इसमें जो आपका चक्र बना हुआ है इसमें भी यही चक्कर है और हमारे ध्वज में भी यही चक्कर है। तो हम कह सकते हैं ये चक्कर कहाँ से लिया गया था? अशोक की लाट से लिया गया है। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन आया, कि भारत के वर्तमान राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने तैयार किया था, ये डिजाइन किसने बनाया था, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तीन पट्टी हैं और बीच में अशोक चक्र को लगाया था। तो ऑप्शन हमारे पास देखते हैं, सचेंद्र, सचेंद्र प्रसाद बोस ने, सुकुमार मित्रा ने या पिंगली वेंकैया ने, सरोजिनी नायडू ने। तो इसका जो आंसर है बच्चों वो है पिंगली वेंकैया ने इसका जो है डिजाइन तैयार किया था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रश्न नंबर तीन है, भारत के तिरंगे झंडे में चरखे की जगह चक्र। ठीक है, पहले चक्र से पहले यहाँ क्या था, यहाँ गांधी जी का चरखा था, चरखा का चित्र था। तो चक्र कब अस्तित्व में आया था, ठीक है, वो आप देख लेंगे। तो इसका जो आंसर होगा वो देख लेते हैं, 1932 में आया था, 1935 में आया था, 1942 में आया था या उन्नीस सौ सैंतालीस में आया था। तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन आपका डी सही है, ये उन्नीस सौ सैंतालीस में आया था। क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं फोर, ध्वज की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात क्या है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम में कई बार आ चुका है, आता रहता है, इसलिए इसके लिए एक बार में ही नोट कर लें। आप जो हमारा तिरंगा है उसकी इमेज देख रहे हैं, इसकी लंबाई ये आप मानते हैं और चौड़ाई आपकी ये मानी जाती है। तो अब क्या है, चौड़ाई हम ये मानते हैं यहाँ से यहाँ तक की चौड़ाई है और यहाँ से यहाँ तक की जो लंबाई है इसका अनुपात कितना रहता है। यदि ऐसे आप समझ लीजिए, यदि इसकी लंबाई आपने तीन मीटर कर दी, ठीक है, तीन मीटर, तो इसकी चौड़ाई हमें कितनी लेनी पड़ेगी, चौड़ाई हमें दो मीटर इसकी लेनी पड़ेगी। ये अनुपात कहलाता है। तो इसको हम कह सकते हैं कि ध्वज की जो लंबाई और चौड़ाई का अनुपात है वो तीन अनुपात दो है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे पांचवा, राष्ट्रीय झंडा फहराते समय सबसे ऊपर कौन सा रंग रहता है, कौन सी पट्टी हमें सबसे ऊपर रखनी चाहिए, ऊपर केसरी या सफेद हरी। ठीक है, ये आपका जो ध्वज है ये बिल्कुल सही है, इसी तरीका से हमें लगाना चाहिए और फहराना चाहिए। केसरिया जो रंग होता है वो सबसे ऊपर रहता है। अब ये मन में आया कि हम राष्ट्रीय ध्वज कहाँ कहाँ फहरा सकते हैं, तो राष्ट्रीय भवन, संसद भवन और आम लोगों के घरों पर भी हम राष्ट्रीय ध्वज के लिए फहरा सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रश्न छह है, देश में किस कानून के तहत तिरंगे को फहराने के नियम निर्धारित किए गए हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देख लें, देश में फ्लैग कोड ऑफ इंडिया, भारतीय ध्वज संहिता नाम का एक कानून है जिसमें तिरंगे को फहराने के नियम निर्धारित किए गए हैं। इन नियमों का उल्लंघन करने पर या करने वालों के लिए जेल भी हो सकती है।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्न में से कौन सा कार्य करना अपराध की श्रेणी में आता है? ठीक है, कारण दिए हुए हैं, पढ़ लेते हैं। ए है झंडे को घुटनों से नीचे कपड़ों के रूप में पहनना, बी है प्लास्टिक का झंडा फहराना, सी है राष्ट्रीय ध्वज का प्रयोग व्यापार, व्यवसाय या पेशे के लिए किया जाना, या उपयुक्त सभी। तो जो अपराध की श्रेणी में आते हैं ये सभी कारण बिल्कुल सही हैं। ठीक है, ये सभी कारण आपराधिक श्रेणी में आते हैं। यदि कोई भी भारतीय नागरिक या अन्य कोई भी ऐसा कार्य करता है हमारे ध्वज के बारे में तो वो अपराध कर रहा है, अपराधी बन जाता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर देखेंगे एट, सुप्रीम कोर्ट ने किस अनुच्छेद के तहत ध्वज फहराने के अधिकार को मौलिक अधिकार के रूप में घोषित किया था? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो पहले ये अधिकार नहीं था मौलिक अधिकार, तो ये कब घोषित किया गया था ये देख लेंगे। ये है सुप्रीम कोर्ट ने दो हज़ार बाईस, दो हज़ार दो में, ठीक है, 2002 में संविधान के अनुच्छेद उन्नीस वन ए के तहत ध्वज फहराने के अधिकार को मौलिक अधिकार के रूप में घोषित किया था। नोट कर लेंगे, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, ये कथन किसका है? एक ध्वज झंडा न सिर्फ हमारी स्वतंत्रता बल्कि सभी लोगों की स्वतंत्रता का प्रतीक है। ये किसने कहा था ये वाक्य? तो इसका जो आंसर है वो ऑप्शन आपका ऑप्शन नहीं है इसमें, जवाहरलाल नेहरू, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने ये बात कही थी। इसके बाद देखते हैं क्वेश्चन नंबर इसका टेन। प्रश्न टेन है, देश के बाहर पहली बार आधिकारिक रूप से तिरंगा कहाँ फहराया गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट करेंगे, याद रखेंगे हमेशा कि देश के, देश में तो हमारा झंडा फहराया ही जाता है, लेकिन देश के बाहर पहली बार आधिकारिक रूप से तिरंगा कहाँ फहराया गया था, ये भी क्वेश्चन नो, नोट कर लेंगे। इसका जो आंसर है वो है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया में हमारा झंडा तिरंगा जो है फहराया गया था। तो ये थे टेन क्वेश्चन। आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक नमस्कार।